कहते हैं, अगर आपके अंदर कुछ कर गुजरने की चाहत हो तो उम्र और बाकी चीजें फिर कोई मायने नहीं रखते। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 16 साल का सफर तय किया है इस खिलाड़ी ने, लेकिन आज भी टीम में वापसी करने का मौका तलाशने में सफल हो रहे हैं और न केवल वापसी कर रहे हैं बल्कि मिले हुए मौकों को दोनों हाथों से भुनाकर ये भी दिखाया है कि अगर उनमें निवेश किया जाए तो आज भी टीम इंडिया के लिए वो मुकाबला अपने दम पर जिता सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपने सही पहचाना, हम दिनेश कार्तिक की ही बात कर रहे हैं। कहने को तो इनकी उम्र सैंतीस साल है, लेकिन बार बार अपने खेल से डीके हमें ये समझा जाते हैं कि अगर सपने पूरे करने हों तो मेहनत ज़रूरी होती है, क्योंकि मेहनत का रंग सफलता में ज़रूर बदलती है। तो आइए दोस्तों, इस वीडियो में दिनेश कार्तिक के अंतर्राष्ट्रीय करियर को थोड़ा और नज़दीक से जानने की कोशिश करते हैं। कैसे उतार चढ़ाव रहने के बावजूद आज भी दिनेश कार्तिक क्रिकेट फैंस का दिल जीतने का मौका नहीं चूकते हैं। भारतीय क्रिकेट टीम में दिनेश कार्तिक का आना जाना लगा रहता है। 2004 वो साल था जब पहली बार एक युवा विकेटकीपर बल्लेबाज ने इंग्लैंड टूर पर चोटिल पार्थिव पटेल की जगह ली थी और भारतीय टीम के लिए डेब्यू किया था। हालांकि अपने डेब्यू मुकाबले में दिनेश कार्तिक केवल एक ही रन बना सके थे, लेकिन विकेट के पीछे ग्लोव से उन्होंने शानदार प्रदर्शन किया। इसके तुरंत बाद ऑस्ट्रेलिया टीम जब भारतीय दौरे पर आई थी तो दिनेश ने टेस्ट डेब्यू भी किया और फिर टेस्ट डेब्यू करने के बाद उन्हें कुछ मौके जरूर मिले, लेकिन डीके तब बल्ले से उन मौकों को भुना पाने में असफल हुए। और यही वजह रही कि जैसे ही महेंद्र सिंह धोनी ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में अपने पैर जमाने शुरू किए हैं, दिनेश कार्तिक को टीम में इसकी कीमत अपनी जगह गंवा कर चुकानी पड़ी। हालांकि धोनी के रहते हुए भी कई बार दिनेश को बतौर बल्लेबाज मौका मिला। आज से तकरीबन 16 साल पहले जोहानिसबर्ग की धरती पर साउथ अफ्रीका के खिलाफ डीके ने अपना टी ट्वेंटी डेब्यू किया था और अपने डेब्यू मुकाबले में ही 28 गेंदों में 33 रन बनाकर भारत को 6 विकेट से जीत दिलाई थी, जिसके चलते उन्हें मैन ऑफ the match का अवार्ड भी दिया गया था। दोस्तों, एक वो समय और एक आज का समय। कार्तिक के साथ उस समय टीम में मौजूद रहे सारे खिलाड़ी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से रिटायरमेंट ले चुके हैं, लेकिन आज भी दिनेश कार्तिक फील्ड पर डटे हुए हैं। और इस संयोग की बात है कि जिस अफ्रीका की टीम के खिलाफ कार्तिक ने टी ट्वेंटी डेब्यू किया था, उसी टीम के खिलाफ तीन साल भारतीय टीम से दूर रहने के बाद न केवल वापसी की है बल्कि टीम इंडिया को आज भी अपने बल्ले से जीत दिलाकर मैन ऑफ the match का खिताब हासिल कर रहे हैं। दोस्तों, दिनेश कार्तिक का अंतर्राष्ट्रीय करियर काफी उतार चढ़ाव से भरा रहा है। वो भारतीय टीम के साथ 2007 के टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का खिताब भी जीत चुके हैं। इसके अलावा 2013 का वो साल जब टीम इंडिया ने आखिरी बार किसी आईसीसी टूर्नामेंट में अपना कब्जा जमाया था, वहां भी कार्तिक उस भारतीय दल का भी हिस्सा थे। इसके अलावा निधास ट्रॉफी का फाइनल मुकाबला शायद ही कोई भारतीय फैंस भूला होगा। कैसे दिनेश कार्तिक ने एक ताबड़तोड़ पारी खेलकर आखिरी गेंद पर छक्का लगाकर भारत को बांग्लादेश के खिलाफ फाइनल मुकाबले में जीत दिलाई थी। उधर आईपीएल में भी दिनेश कार्तिक ताबड़तोड़ बल्लेबाजी के लिए जाने जाते हैं। उधर आईपीएल में भी दिनेश कार्तिक ताबड़तोड़ बल्लेबाजी के लिए जाने जाते हैं।
आईपीएल प्लेयर ऑक्शन में डीके फ्रेंचाइजी के पसंदीदा खिलाड़ियों में से एक हैं। साल 2008 में जब आईपीएल की शुरुआत हुई थी, कार्तिक ने अपना पहला आईपीएल सीजन दिल्ली की टीम से खेला था और अगले दो सालों तक के लिए टीम से जुड़े रहे। इसके बाद साल 2011 में किंग्स इलेवन पंजाब और 2012-13 में मुंबई इंडियंस की तरफ से कार्तिक खेलते हुए दिखाई दिए। वहीं 2015 में आरसीबी ने कार्तिक के ऊपर दांव खेला और फिर अगले दो साल गुजरात लायंस ने उन्हें अपने खेमे में शामिल किया। लेकिन दिनेश के लिए आईपीएल की सबसे बड़ी उपलब्धि तब आई जब 2018 में कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम ने कार्तिक को न केवल अपनी टीम में शामिल किया बल्कि उन्हें उस सीजन केकेआर की कप्तानी भी सौंपी। लेकिन फिर कुछ नतीजे केकेआर के हक में ना जाने के बाद साल 2020 के बीच में ही दिनेश कार्तिक को केकेआर की कप्तानी छोड़नी पड़ी और वहां से मॉर्गन केकेआर के लिए कप्तानी करते हुए नजर आए। इस बीच डीके के फॉर्म में भी गिरावट देखने को मिली और 2021 का आईपीएल सीजन उनका कोई खास अच्छा नहीं गुजरा। उधर साल 2019 के क्रिकेट वर्ल्ड कप में भारत के बाहर होने के बाद सबसे पहला बलि का बकरा उन्हें ही बनाया गया और दिनेश कार्तिक भारत की टीम से भी बाहर कर दिए गए। लेकिन वो कहते हैं ना कि अगर सपनों में जान हो और मेहनत का इरादा हो तो आपका सपना एक दिन हकीकत जरूर बनता है। कार्तिक ने भी अपने मन ही मन अपने आप में ये ठान लिया था कि वो आज नहीं तो कल टीम इंडिया में वापसी जरूर करेंगे। इसीलिए उन्होंने बिना किसी शोर शराबे के अपनी मेहनत जारी रखी और इसका नतीजा हमें आईपीएल 2022 में देखने को भी मिल गया। हालांकि मेगा ऑक्शन में जब रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु ने कार्तिक को अच्छी खासी रकम में खरीदा था तो सभी को उनके फैसले पर हैरानी हुई थी, लेकिन आरसीबी का मैनेजमेंट दिनेश कार्तिक की काबिलियत को अच्छे से पहचानता था और इसीलिए उन्होंने डीके को एक मंच दिया जहां उन्होंने सबको बताया कि क्यों आज भी उनके अंदर क्रिकेट बाकी है। पूरे आईपीएल में धमाल मचाने के बाद आखिरकार दिनेश कार्तिक ने वो हासिल कर लिया जिसके लिए उन्हें जी जान से मेहनत की थी। तीन साल के बाद दिनेश कार्तिक को वापस से भारत की जर्सी पहनने का मौका मिल ही गया और फिर क्या था, आईपीएल के अपने शानदार फॉर्म को कार्तिक ने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी साबित कर दिया है। जिस टीम के खिलाफ कार्तिक ने अपना टी ट्वेंटी डेब्यू किया था, उसी अफ्रीकी टीम के खिलाफ दिनेश कार्तिक ने धमाकेदार वापसी करते हुए भारत के लिए एक ऐसे मुकाबले में अपने टी ट्वेंटी करियर में पहली बार अर्धशतक जड़ा, जहां अगर भारत मुकाबला हार जाता तो सीरीज भी टीम इंडिया के हाथ से निकल जाती। लेकिन कार्तिक ने मझधार में फंसी भारतीय पारी को बाहर निकालकर भारत को जीत दिलाने में अपनी अहम भूमिका तो निभाई ही, साथ ही भारत के लिए खेल के सबसे छोटे फॉर्मेट में अर्धशतक लगाने वाले सबसे उम्र दराज खिलाड़ी बनकर ये साबित कर दिया कि उम्र चाहे जो भी हो, खिलाड़ी वो विशेष हैं और इसीलिए नाम उनका दिनेश है। ऐसे में साउथ अफ्रीका के खिलाफ दिनेश कार्तिक की बल्लेबाजी को देखने के बाद इस साल होने वाले टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में कार्तिक को लेकर अब काफी उम्मीदें बढ़ गई हैं। ऐसे में दोस्तों आपको क्या लगता है, क्या दिनेश कार्तिक आगामी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में भारत की टीम में होने चाहिए या नहीं? अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए और ऐसे ही शानदार खबरों के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को।